मेरा नाम प्रीती है मैं एक नियूज रिपोर्टर थी बचपन से ही मुझे नियूज रिपोर्टर बनने का बहुत शौक था जब मैं टीवी में नियूज रिपोर्टर्स को देखती तो बहुत खोश होती थी क्योंकि मेडिया में काम करने वाले लोगों को समाच की अच्छी जानकारी होती है बंगाल की जेल में 22 साल कैद की सजा पाने वाली औरत ने अपनी सजा के समय जब वो कैद थी तो उसने 12 साल बाद दो बच्चों को जनम दिया बच्चों के पिता का पता लगाने के लिए जब उनके डियने टेस्ट करवाए गए तो सबके होश उड़ गए थी वो नी तो गुपता से कह रहे थे कि आपने अपना जुर्म कुबूल कर लिया है कि आप इस बात को एकसिप्ट करती हो कि ये मरडर आपने ही किया है उसने धीरे से हामे सिर हिला दिया था जच सहाब की आवाज दुबारा से गुझे थी उन्होंने कहा कि आपको इस शब और दुश्मन की नजरों से देख रहे थे वहाँ पर कुछ ऐसे भी लोग थे जो उसे मासूम समझ रहे थे उस पर तरस खा रहे थे मगर कोई भी उसके दिल का हाल नहीं जानता था वहाँ पर बैठा हुआ कोई भी इंसान ऐसा नहीं था जो उसकी तरफदारी में बोल सके फिर उसने धीरे से अपनी नजर जच सहाब पर डाली और धीरे से कहा कि जी हाँ मैंने अपना जुर्म कुबूल कर लिया है ये मर्डर मैंने ही किया है सामने बैठे हुए वकील के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी जैसे वो कोई बहुत बड़ी जंग जीत गया हो वो उसकी वज़ा से उसकी धीमी आवाज भी अदालत में सब तरफ गूंच रही थी और वहाँ पर बैठी हुए लोगों ने साफ सुना था कि नी तो गुपता ने खुद अपने मूँ से अपना जुर्म कुबूल कर लिया है और वहाँ पर बैठी हुए बहुत से लोगों ने कानों को हाथ लगा लिया था हर कोई उस औरत की हिम्मत पर हैरान हो रहा था क्योंकि ना सिर्फ वो मडर करके यहां तक पहुंची थी बलकि बड़े अराम से अपने जुर्म को उसने भरी अदालत के सामने एकसेप्ट भी कर लिया था जजज सहाब ने कुछ देर अपना कलम कागस पर चलाया और फिर अपना फैसला सुना दिया यह अदालत नीतू गुपता को आरोपी साबित करने पर 22 साल की कैद बमुशकत की कड़ी सजा सुनाती है एक आसू नीतू गुपता की चेहरे पर टपका था और उसके चेहरे में ही जमकर रह गया था कुछ पुलिस कॉं का सबसे बड़ा और फेमस केज था क्योंकि वो जिस इनसान की पतनी थी वो इनसान कोई मामुली इनसान नहीं था वो एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल नेता था और हजारों लोग उसके आगे पीछे घुमते थे पूरा शहर उसको अच्छी तरह से जानता था वो काफी अम गाड़ी में बिठा दिया था उसके मूँ से कपड़ा हटाया गया तो उसने गहरी सांस ली थी 20 साल की उमर में वो 22 साल कैद की सजा पाकर जेल की सलाखों के पीछे जाने वाली थी उसके चेहरे पर ना तो कोई पच्छतावा था और ना ही कोई उमीद इतने कड़े समय में उसकी आँखों में आसू भी नहीं दिख रहे थे ना ही भागने का कोई इरादा था और ना ही जिन्दकी की कोई जुस्तु जूब ऐसा इसलिए था क्योंकि उसके लिए तो सबकुछ खत्म हो चुका था अब बस उसे वो सांसे गिननी थी जो भगवान ने उसके लिए इंतिजार कर रही थी मैंने फॉरन ही माईक उसकी तरफ बढ़ाया और उससे बात करनी चाही थी लेकिन पुलिस वालों को सक्त मना किया गया था कि नीतु गुपता का कोई भी इंटरव्यू मेडिया पर नहीं आना चाहिए हर कोई जानना चाहता था लेकिन ये मैटर खत्म हो गया और नीतु गुपता ज्यादा दिन सुर्कियों में ना रह सकी क्योंकि उसने जल्दी ही अपने आरोप को एकसेप्ट कर लिया था अगर वो कुछ दिन जुट बोलती या उसके खिलाफ कुछ और चश्मदीत गवा खड़े होते तो ये केस कुछ दिन बढ़ सकता था पबलिक को नए-ने नियूज उसके थुरू मिल सकते थी मगर ये केस बहुत ही जल्द खत्म हो गया तो पबलिक भी शान्त बैट गई थी वैसे तो पबलिक ये भी चाहती थी कि नीतु गुपता का नाम ज्यादा नहीं उचलना चाहिए और ये केस जल्दी ही खत्म हो जाए इसलिए नीतु गुपता का इंट्रव्यू नहीं लेने दिया गया था लेकिन मैं थी कि नीतु गुपता के पीछे चलते-चलते सिर्फ एकी सवाल कर रही थी कि क्या आपने किसी दबाफ में आकर अपना जुर्म कुबूल किया है या फिर आपको किसी ने मजबूर किया है नीतु गुपता की आँखों से मेरे सवालों पर लगातार आसू बह रहे थे, लेकिन मैं थी किस केस की तह तक जाना चाहती थी, नीतु गुपता ने मुझे कोई भी जवाब नहीं दिया था, और फिर पोलिस वाले मुझे से जगलने लगे थे, यहां तक कि नीतु गुपता म सब कुछ जानने चाहती थी, मगर कुछ नहीं जान सकी और अपना माइक पकड़ कर अपनी जगह पर खड़ी रह गई थी, ना जाने क्यूं, मुझे इसकी इसमें बहुत ही इंटरेस्ट आ रहा था, मैं सब कुछ भी करके नीतु गुपता के असली बयान लेना चाहती थी, नजाने क्यूं मेरा मन ही नहीं मान रहा था कि वो आरोपी है, क्योंकि उसकी नजरों में एक कहानी थी जो मुझे साफ नजर आ रही थी, मगर दुनिया वालों से अंजान थी, जो कहानी में जानना चाहती थी, वो मुझे जानने का मौका ही नहीं मिल रहा था मैं एक बहुत छोटे सी चैनल की मामूली सी एक रिपोर्टर थी लेकिन इस केस की वज़ा से मैं अपना नाम आगे बड़ा करना चाहती थी अपने आपको फेमस करना चाहती थी मगर मुझे मौका ही नहीं मिल सका था और नीटू गुपता को सजा भी दे दी गई है। इस केस में कुछ भी करने से आपको कोई फायदा नहीं होगा। नहीं आपकी तरक्की होगी और नहीं हमारा चैनल उपर जाएगा। हमें किसी और जगा नौकरी के लिए अपलाए करना चाहिए। ये सुनकर मैंने खल किसी मुस्कुराहट कैमरामेन को दी थी फिर वो कहने लगा कि हमारा चैनल भी उपर जाएगा और हम तरक्की भी जरूर करेंगे बस कोई अच्छे से स्टोरी हात आ जाए वैसे नीतु गुपता की स्टोरी में तो दम बहुत था लेकिन ना तो कोई उससे हमें बात करने दे रहा था और ना ही वो हमें खुद भी कुछ बताने के लिए तैयार थी बड़ी ही अजीव लड़की है खुद अपने मुँसे अपना जुर्म कुबूल करके बैड़ गई अगर ये खुद अपना जुर्म कुबूल ना करती तो अभी ये केस सालों तक चल लेकिन आफिस पहुँचते ही बॉस ने मुझे अपने केबिन में बुलाया और बहुत जादा मेरी बेज़ती की थी दरसल बॉस ने हमें किसी और नियूस को कवर करने के लिए भेजा था लेकिन मेरा सारा ध्यान तो नीतु गुपता की तरफ था मेरा मन नहीं मान रहा था नीतु गुपता को सजा आखिर कैसे हो सकती है मुझे लगता था कि इस केस में कोई न कोई ऐसी बात जरूर है जिसका दुनिया के सामने आने पर धूम मच सकती है और मैं ये धूम अपने चैनल के जरीये मचाना चाहती थी लेकिन बॉस ने मेरी एक भी नहीं सुनी मैंने कि बहुत गुस्सा आ रहा था जैसा मैं चाहती थी ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था अपने बॉस से इतनी इंसल्ट करवाने के बाद मैं ठाक हार कर अपने केबिन में आकर बैठ गई थी मेरे सामने नीतु गुपता के केस की डिटेल्स रखी हुई थी क्योंकि किसी वकील की त तार पर अपने पास लिखी हुई थी मुझे इसकी इसमें ना जाने क्यों इतनी ज्यादा दिल्चस्pet Thi ये टुमें खुद भी नहीं जानती थी ना जाने क्यों नीतु गुपता मुझे कुछ अजीब से लग रही थी उसने जो कुछ भी कहा था वो सच नहीं था मुझे ऐस लड़की थी जिस पर मर्डर का केस चल रहा था उसके खिलाफ कोई खास सबूत नहीं था और नहीं कोई गवा था उसके तरफ से कोई वकील भी खड़ा नहीं किया गया था वो मौके पर पकड़े गई थी इसलिए उसे गिरफतार किया गया था और फिर उसने अपने मूँ से जर्म कुबूल कर लिया बस उसने अपने मूँ से सब कुछ एकसेप्ट करने के बाद इस केस को बहुत जादा असान बना दिया था बस यही बात तो मुझे बहुत जादा खटक रही थी कि कोई भी ओरत अपने मूँ से अतनी असानी से अपना जर्म कैसे कुबूल कर सकती है व पास करूज समय जब उसकी उम्र सिर्फ और सिर्फ 20 साल हो उसके लिए तो अभी जिन्दगी गुजारने के लिए पहार जैसे जिन्दगी पड़ी हुई है और वो 20 साल की उम्र में ही जेल चली जाए मेरा इरादा इसकेस के अलावा किसी और केस पर काम करने का बिल्कुल भी नहीं था मैं बार बार इसी केस के बारे में सोच रही थी इसलिए जैसे ही मेरी ओफिस से चुटी हुई तो मैं नीतु गुपता के एड्रस पर पहुँच गई थी मैंने अपना आईडी कार्ड अपने गले में डाल लिया था नीतु गुपता के घर के दर्वाजे के बाहर पड़ी तो उसने मेरे सामने हाथ जोड़ी और कहने लगी कि नीतु को सजा हो चुकी है वो जेल चली गई है आप लोग भगवान के लिए हमारा पीछा छोड़ दो हमारे जिंदगी को ज्यादा मुश्किल मत करो इससे पहले कि वो ओरत दर्वाजा बंद करती मैंने जल्द नीतु गुपता के बारे में कुछ इंफॉर्मिशन दे देतों आपकी भी फोटो चैनल पर आएगी आप भी फेमस हो सकती है वो रत जिसमें मुझे कोई भी इंटरस्ट नहीं था वो एकदम से चौक गई और कहने लगी कि सच बताओ मैं टीवी में आऊंगी मैंने हां में स अंदर हिलाया तो उसने दर्वाजा खोल दिया और मुझे अंदर जाने दिया और फिर जल्दी जल्दी वो खुद तयार होने लगी जैसे किसी प्राइम टाइम के शोकी एंकर हो मैंने अपनी मुबाइल का कैमरा ओन किया और रिकॉर्डिंग शुरू कर दी और सवाल जवा भाई और भाई के अलावा कोई भी नहीं रहता था उसकी भाई सच धचकर मेरे सामने आकर बैट गई और हाथ चला चला कर नीतू की बुराइयां करने लगी नीतू की भाई कहने लगी कि नीतू तो शुरू से ही एक आवारा और बिगड़ी हुई लड़की रही है उसके मा भाई ने जल्दबाजी में मुझसे शादी कर ली थी लेकिन नीतू किसी के कहा सुनती थी उस पर तो किसी का बस ही नहीं चलता था मैं उसे जितना घर में बिठाना चाहती उसके कदम उतना ही दरवाजे के बाहर पढ़ते थे और उसकी अवारा गर्दी के नतीजे में ही उ उसे महबत हो गई थी और जिस इंसान से उसे महबत हुई थी उसके साथ ही उसने हमारी मर्जी के बिना शादी कर ली थी नीतू के करेक्टर के बारे में तो ये मोहला भी अच्छी तरह से जानता है कि कैसे वो बार बार बहाने बहाने से घर से बाहर निकलती थी अब अगर औरत पहले से ही इतनी अवारा होती है तो शादी शुदर जिंदगी में कहां उसकी निप सकेगी उसका पती ऐसी बातों को कहां बरदाश करता शायद इसी वज़ा से उन दोनों के बीच कोई बात हुई थी और फिर वो हो गया इसके बारे में कभी किसी ने सोचा भी नहीं अपने कानों को हाथ लगाती हुई नीतू की भावी कहने लगी कि मरी नन तो बहुत हिम्मत वाली औरत निकली हर कोई उसे मासूम समझत था लेकिन देखो कैसे अपने ही पती का उसने कतल कर दिया और अदालत में उसने खुद अपने मूँ से अपना गुना एक्सेप्ट भ पूरा किया था और मैंने कैमरे को बंद कर दिया था ये सारी बाते तो मुझे पहले से ही पता थी नीतू की भावी ने मुझे कोई भी नई बात नहीं बताई थी फिर नीतू की भावी मुझे से पोचने लगी कि मुझे शो का टाइम तो बताती जाओ ताकि मैं मोहले वालो को बता सकूं कि मैं टीवी पर आने वाली हूं मैंने नीतू की भावी से कहा कि मैं आपको कॉल करके बता दूंगी और फिर मैं वहां से निकल आई अपना मुबाइल मैंने कार की सीट पर पटका था और घुस्से में ड्राइविंग करनी शुरू कर दी मैं जितना इस मामले को जानने की कोशिश कर रही थी इतना ही घूम फिर कर वापस उसी मकाम पर आ जाती थी जहां से मैंने इस केस के शुरुआत की थी ये सब वही बाते थी जो पिछले दो महीने में मैंने कई लोगों के मुझे सुन ली थी जो मैं सुनना चाहती थी वो कोई भी मुझे बताना ही नहीं चाहता था अगले दिन में आफिस गई तो मुझे पता चला कि मेरे नौकरी खत्म हो गई है ये खबर सुनकर तो मुझे एक जोरदार जटका लगा था मेरे जिन्देगी में एक से एक मुझे बुरी खबर मिल रही थी दर असल जिस नियूस को कवर करने के लिए मुझे भेजा गया था दूसरे चैनल ने उसी नियूस को बड़े अच्छे तरीके से ब्रेक किया था और उस चैनल को रेटिंग भी बहुत अच्छी मिली थी यही वज़ा थी कि बॉस ने गुस्से में मुझे नौकरी से निकाल दिया था वैसे भी मुझे इस नौकरी में कोई इं वैसे भी मेरे इस दुनिया में मेरी दो बहनों के अलावा कोई भी नहीं था दोनों बहने शादी शुदा थी और अपने जिन्देगी में बहुत खुश थी मैं अकेली ही थी इसलिए अपने जिन्देगी को अपने हिसाब से जीती थी मैंने दूसरे कंट्री जाने के बाद वहाँ पर अपना काम शुरू कर दिया था और फिर धीरे धीरे मेरे दिमाग से नीतु गुपता पूरी तरह से गायब हो गई थी लेकिन किस्मत इंसान को गुमा फिरा कर फिर उसी जगा पर ले आती है जहां से वो चलना शुरू करता है पूरे दस साल गुजारने के बाद मै मैं वापस अपनी कंट्री लॉट आई थी क्योंकि अब मेरा ट्रांसफर इंडिया में हो गया था यहां थे ही मुझे एक स्पेशल केस के लिए जेल भेजा गया था ताकि मैं रिपोर्ट कर सकूं मैं अपनी टीम के साथ जेल पहुँची थी और अपना काम पूरा करने के ब बलकि अब अपने एक प्राइम टाइम शो कर रही थी और हर कोई मेरे काम से बहुत जादा इंप्रेस था मेरे कहने पर जेलर मुझे लेकर जेल में घूमने लगा मैं रुक रुक कर हर औरत से थोड़ी थोड़ी बाचीत कर रही थी फिर मेरी नजर अचानक एक ऐसी औरत पर रहे थे चहरे पर जमाने भर की ठकन थी बेबसी की तस्वीर बनी हुई वो औरत मुझे पूरे तरह से हिला कर रह गई थी मैंने ऐसा कभी भी नहीं सोचा था कि पूरे दस साल बाद भी औरत दुबारा मुझे मिल सकती है वो नीतु गुपता थी जो एक कोने में गुमसुम से बैठी हुई थी उसकी कंडिशन बहुत जादा खराब थी मुझे उसे देखकर बहुत तरस आ रहा था मैंने जेलर से फॉरण ही पूछा कि ये नीतु गुपता ही है ना जो पॉलिटिकल नेता राजेव गुपता के कतल के इल्जाम में यहां आई थी जेलर कहने लगा हा मैं मांगा था ताकि मैं अकेले में नीतु से कुछ बातचीत कर सकूँ आज पूरे दस साल बाद मेरे पास नीतु से बात करने का एक अच्छा मौका था जेलर उसके सेल का ताला खोल कर वहां से चला गया था और मैं नीतु के सेल में जाकर उसके सामने बैठ गई नीतु ने दस साल पहले उसे सवाल जवाब किये थे जो हर हाल में उसे बेगुना साबित करने के लिए तैयार थी शायद बहुत सालों बाद नीतू के चहरे पर एक धीमी से मुस्कुराहट आई थी नीतू मुझसे कहने लगी आफ फिर आ गई हो मुझे उमीद भी नहीं थी कि नीतू को आपने काट ली है अब तो कम से कम आप मुझे अपनी कहानी का वो सच बता दो जो मैं जानना चाहती हूं नीतू मुस्कुरा कर मुझे देखने लगी और कहने लगी आपने घलत अंदाजा लगाया नाहीं मुझे किसी ने मजबूर किया था और नाहीं किसी ने मुझपर कि मैंने तो सुना है आपके पास दो बच्चे हैं लेकिन जेल आने से पहले तो आपके पास कोई भी बच्चा नहीं था फिर ये बच्चे कैसे हुए ये सुनकर नीतु ने अपना सर जुका लिया था और कहने लगी कि ये सवाल आप मुझसे नहीं करो तो अच्छा होगा वैस बच्चे मेरी शकल भी देखना पसंद ना करें नीतु की आँखों में नमी उतर आई थी और यहीं बात मुझे बहुत जादा परिशान कर रही थी कि एक औरत जो खाली दामन इस जेल में आई थी वो दो बच्चों की मा कैसे बन गई थी मैं कहने लगी कि मैं आप से आपकी कहानी जानना चाहती हूं लेकिन नीतु ने ये कहकर मुझे इंकार कर दिया था कि किसी दूसरे इंसान में सिर्फ उसी समय तक इंटरस्ट होता है जब तक वो पूरी तरह उसकी खोज न कर ले उसके बारे में हर इंफॉर्मिशन एकटी न कर ले आप भी जब मेरे बारे में सब कुछ जाओगी तो आपका इंटरस्ट भी खत्म हो जाएगा फिर आप पलट कर कभी मेरी तरफ नहीं देखोगी जबकि मैं चाहती हूं कि आपका और मेरा ये अंजाना से रिष्टा कायम रहे इसलिए मेरी कहानी को राज ही रहने दो मेरे बहुत पूछने पर भी नी त रोड़ कर रख दिया करती थी मैंने जेलर से कहा कि मुझे नीतू के केस की फाइल चाहिए तो जेलर ने साफ इंकार कर दिया लेकिन फिर मेरे कुछ तालुकात काम आए और मुझे जैसे तैसे नीतू की फाइल मिल गई थी आखिर कार 10 साल तक मैंने मेहनत की थी और अपना क मेरे कई बार ऐसा ही कहने पर नीतू मुझे पर हरान होती थी कि सारी दुनिया उसे गुनागार समझती है उसने खुद अपना जुर्म कुबूल कर लिया है तो फिर मुझे कैसे यकीन है कि मैं बेकसूर हूँ और फिर पूरे तीन महीने बाद मेरे जिन्दगी में वो दिन भी आ गया था जब मुझे ये सचा ही पता चल गई थी क्योंकि उस दिन नीतू को मैंने उसकी कहानी सुनाने के लिए राजी कर लिया था नीतू की फाइल्स में लिखा हुआ था कि जेल में लाते ही उसके सारे टेस्ट किये गए थे और जिसमें पता चला था कि वो प्रेग अपने कितना सचता और कितना जूट क्योंकि जेल की अंधेरी दुनिया में वो सब कुछ भी मुम्किन था जिसके बारे में सोचना भी मुम्किन नहीं था और वहां इस अंधेरी दुनिया के लगभग हर रास को मैं ही जानती थी जिस केस की वज़ा से मैं अपना करियर बना सकती थी मेरा क्या था मैं तो दूसरी कंट्री में अपना करियर बना रही थी मगर उस बेचारी पर ना जाने कितने जुल्म हुए थे मुझे नीटू से बहुत हमदर्दी जताना चाहती थी मगर उसने मुझे अपना सच बताने में बहुत समय लगा दिया था हम दोनों आमने स से पहले कुछ घबरा रही थी मैंने उसे तसली दी कि उसे घबराने की या डरने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है जो भी सच है वो मुझे बता दे मैं उसका पूरा-पूरा साथ देने के लिए तैयार हूं मैं उन लोगों में से नहीं हूं जो उसको बदनाम करूं या फिर उ से यकीन आ गया था फिर नीतु गुपता ने मुझे अपनी कहानी सुनानी शुरू की मेरा नाम नीतु गुपता है मैं गरीब फैमली से बिलॉंग करती थी मैंने अपनी आँख आम नॉर्मल से परिवारों की तरहां एक नॉर्मल परिवार में खोली थी आम लोगों के घरो हमાरे घर में भी बेटों को ज़्यादा एहमियत दी जाती थी और बेटों को बोज समझhando जाते थे और उसकी खौाहिशे पूरी करके ही रहते थे हाला कि मैं एक बेटी थी इसलिए हर बार मैंने ही कुरवानी दी थी और इस बात पर मुझे कभी कोई अतरास भी नहीं हुआ था क्योंकि मुझे भी अपने भाई से बहुत महबत थी धीरे धीरे समय गुजरता चला गय और हम बड़े होते चले गए मेरे बड़े भाई अपने दोस्तों के साथ अवारा गर्दी करते रहते थे और मैं घर गिरस्ती में लगी रहती थी मैं अपनी मा के जिगर का तुकड़ा बन गई थी हमारे जिंदगी में वो समय आ गया जो भगवान किसी को भी नहीं ली गई उनको आधी रात की समय हाट अटैक आया और उनकी अचानक मौत हो गई थी जिसके बारे में हमें पता नहीं चल सका मा का ना होना क्या होता है उस दिन मुझे समझ आया था मेरे घर में सिर्फ दो ही मेंबर रह गए थे मेरे पिता जी और मेरे भाई और उन दोनों के साथ में खुद को बहुत अकेला महसूस करती थी क्योंकि घर में कोई आरत नहीं थी जिसके साथ मैं अपना सुख दुख बांट सकती और अपनी परिशानी को शेयर कर सकती अगर घर में कोई भी परिशानी होती तो मैं भाग भाग कर पडोस में जाती थी मैं उन लोगों से पूछती थी कि मैं अब क्या करूं और कैसे करूं और फिर उन्ही दिनों पडोस वाला लड़का मेरे साथ कुछ अजीबों करीब हरकते करने लग गया था उस समय मैं सिर्फ 12 साल की लड़की थी जिसके लिए बहुत सारी चीज एक बंताले की तरह थी मतलब बहुत से चीजों के बारे में तो मुझे पता भी नहीं था उस समय मेरे खेलने कूदने की उमर थी और मैंने चोटी ही उमर में घर घ्रस्ती को अच्छी तरह से संभाल लिया था इसलिए घर के कामों में तो मैं पर्फेक्ट थी लेकिन वो लड़का जो मेरे साथ हरकते किया करता था बहाने बहाने से मुझसे बाते करता मुझे चूने की कोशिश करता मेरे करीब आता मुझे बुरी तरह सेट टो में घवरा जाती थी मेरे पसी ठूटने लगते थे लेकिन मैं समund नहीं पाई तो उल्टा मुझे ही बुरा भला कहना शुरू कर दिया था और अपने घर से धक्के मार कर निकाल दिया था उन्होंने मुझ पर इलजाम लगाया था कि मैं उनके बेटे पर डोरे डाल रही हूं मगर मेरी उम्र कम थी मैं इन बातों को जानती भी नहीं थी मुझे सारे महले मे बदनाम कर दिया गया था मेरे कैरेक्टर पर इल्जाम लगाया गया ये कहा गया कि मैं उनकी बेटे को बहकाना चाहती थी मोहले वालों ने जो सुना उन्होंने भी उसी पर ही यकीन कर लिया यहां तक कि मेरे भाईया ने भी लोगों की बातों पर यकीन कर लिया था उस दिन जाता इसी तरह से खाना भी बनाती रही घर के काम भी करती रही और फिर अपने कमरे में बंद हो जाती थी मैंने तो भाईया का सामना करना ही छोड़ दिया था लेकिन फिर एक समय आया कि पिता जी भी हमें छोड़ कर चले गए थे हम दोनों भाई बहन अब अकेले रह गए फ वापस दौल कर अपने घर में आ जाती थी भाईया की दोस्त ना जाने उनसे मेरे बारे में क्या कुछ कहते कि भाईया ने मेरे उपर बहुत जादा सक्ती करनी शुरू कर दी थी और फिर एक दिन तो उन्होंने अपनी मर्जे से शादी ही कर ली जबकि वो कुछ कमाते भी नह आएगी क्या पता मेरे पीछे तू क्या क्या करती है इसलिए मैं तेरी भावी लेकर आया हूँ चुतुछ पर अपनी नजर रखे मैं तो पहले भी बेवज़ा घर से नहीं निकलती थी भाईया की शादी के बाद मैं भाईया से बचकर अब भावी के इशारों पर चलती थी मेरी भावी तो बहुती बुरी औरती थी हमेशा मेरे साथ मारपेट किया करती थी और मुझसे घर के सारे काम करवाती थी इसके बावजूद भी मेरी जूटी सची शिकायते भाईया से लगाया करती थी साथ ही उन्होंने महले में भी मुझे और जादा बदनाम करना शुरू कर दिया था हमेशा वो सब को यही बताती थी कि रात के अंधेरे में मुझे से मिलने के लिए मेरे बॉइफरेंड आते हैं लेकिन ये सब जूट था लेकिन मैं खुद को कभी सचा साबित नहीं कर सकी मुझे हमेशा से यही पता था कि जिस दिन मैं सच कहूंगी उस दिन मुझे मार पड़ेगी क्योंकि जब जब मैंने भाबी के खिलाफ अपना सच रखना चाहा तब तब भाईया ने मुझे डंडो से मारा था इसलिए मैंने सच बोलना ही छोड़ दिया था जो जूट मुझ पर बांधा जाता मैं उस पर खामोश हो जाती थी क्योंकि मेरी खामोशी पर मुझे कम सजा मिलनी थी जबकि मेरा सच मेरे लिए ही मुसीबत बन जाया करता था और फिर ऐसे ही मेरे जिन्देगी में जब मैं 19 साल की थी तब राजीव गुपता आ गया वो मेरा कुछ भी नहीं लगता था और नहीं मैं उसे जानती थी बस एक दिन मैं भाबी के किसी काम से मेडिकल स्टोर पर गई थी और वो वहीं पर रास्ते से गुजर रहा था और उसकी गाड़ी मेडिकल स्टोर के सामने ही रुख गई थी तब उसने मुझे देखा था मैं 19 साल की जवान और खुबसूरत लड़की थी वो मुझे पर फिदा हुआ और उसने मेरे लिए रिष्टा भेज दिया उस समय उसका पॉलिटिकल करियर शुरू हुआ था वो बहुत ज्यादा फेमस तो नहीं था लेकिन पैसे वाला बहुत था और उसका पैसा देखते हुए भावी के कहने पर भाईया ने मेरी शादी उसके साथ कर दी सब समझते हैं कि मेरी उसके साथ लव मैरेज हुई थी लेकिन ये लव मैरेज नहीं थी मेरे साथ क्या हुआ था क्या नहीं ये तो बस मैं ही जानती थी क्योंकि ये शादी मेरी मर्जी से नहीं बलकि मेरी भावी की मर्जी से हुई थी राजीव गुपता मेरे बदले मेरी भावी को मोटी रकम जो दे गया था मैंने अपनी नई जिन्देगी ये सोच कर शुरू कर दी कि जो इनसान मुझे इतनी मुहबत के साथ विदा करवा कर ले जा रहा है वो मुझे अपने घर में जरूर इज़त मान सम्मान प्यार सब कुछ देगा लेकिन ये मेरे गलत फैमी थी राजेव गुपता पॉलिटिकल नेता होने के साथ साथ अपनी पावर का गलत इस्तमाल करता था और अपनी इमेज बनाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता था और फिर मेरे जिन्देगी में वो खतरनाक दिन आया जब मेरे पती ने अपने पॉलिटिकल विलिशन कायम करने के लिए मुझे अपने जान पहचान के लोगों के आगे पेश कर दिया वो रात मेरे जिन्देगी के सबसे खतरनाक रात थी जब मैं अपने पती की जगा किसी और दूसरे मर्दों की बाहों में थी और बहुत जादा मजबूर थी क्योंकि मेरे पती ने मुझे धमकी दी थी कि अगर मैंने कुछ पे उल्टा सीधा किया तो वो मेरे जिन्देगी बरबात कर देगा मेरे भाई या भावी को भी मार देगा मेरे लिए मेरे भाई या भावी सब कुछ थे मेरे माता पिता के जाने के बाद मैंने उन्हें अपने पिता की जगा दी थी मैं नहीं चाहती थी कि मेरी वज़ा से उन्हें कुछ हो इसलिए मैं खामोश रही थी और वो रात मेरी काटो पर गुजरी थी लेकिन इस रात के बात मेरी जिन्देगी पूरे तरहां से बदल कर रह गी थी मेरा पती राजेव गुपता ने दुबारा मुझे मुझे मूँ नहीं लगाया और मेरी जिन्देगी इसी तरहां से गुजरती रही थी मैं किसी और मर्द के साथ रात गुजारती रहती थी इसलिए मैं अब उसके किसी काम की नहीं रही थी लेकिन उसने कभी ये समझने की कोशिशी नहीं की कि मुझे गैर मर्दों के हवाले भी तो वही करता था मैं अब अपने पती के काबल नहीं रही थी मुझे इतने समय में मेरे पती से महबबत हो गई थी मैं उससे हर समय उसका साथ मांगती थी उससे कहती थी कि तुमने खुद तो मुझे दूसरे मर्दों के आगे फेका था फिर क्यों मुझे से मूँ फेड़ते हो लेकिन राजीव गुपता को अपनी मरदानगी पर बहुत घमंड था वो कहता था कि मैं किसी और की इस्तमाल की हुई औरत को देखना भी पसंद नहीं करता और फिर मैं अपने जिन्देगी में बिलकुल अकेली हो गई हर समय कमरे में बंद रहती थी और मेरा पती मुझे अपनी जान पहचान वालों के सामने इस्तमाल करने के लिए छोड़ देता था वो मुझे तैयार करवा कर मुझे लॉंग ड्राइफ पर ले जाने के बहाने दूसरे आदमियों के हवाले रात गुजारने के लिए छोड़ देता और बस मैं इन सब तकलीफों को बरदाश कर रही थी मेरे जिन्दगी किसी तरहां से गुजर रही थी और मैं अपनी जिन्दगी से बहुत तंग आ गई थी लेकिन फिर एक रात मेरे पती ने मेरे साथ दरिंदगी की हत पार कर दी थी उसने एक साथ एक नहीं, बलकि दो अपने दोस्तों के आगे मुझे पेश कर दिया था वो दोनों दोस्त उसे कुछ सीटस दिलवाने वाले थे और सीटों के चकर में मेरे पती ने मेरे इज़त को इस तरह से नीलाम कर दिया था कि मैं दंग रह गई थी वो दोनों शराप के नशे में धूते और सारी रात उन्होंने मेरी इज़त को तार-तार कर दिया मैं अपनी इज़त तो लुटा ही चुकी थी, मेरा बहुत बुरा हाल था मैं होश औ हवास में नहीं थी, सुबा का सूरज मेरे लिए बहुत दर्दनाक था रो रो कर मेरा बुरा हाल हो चुका था और फिर जब मेरा पती मेरे कमरे में आया और उसने मेरी कंडिशन देखी तो अफसोस करती हुए कहने लगा कि अब तुम किसी काम की नहीं रही हो मैं तुम्हारा क्या करूँ ये कहते हुए वो सोच में पढ़ गया क्योंकि मेरा शरीर जखमों से चूर हो चुका था और में दर्ड से बुरी तरह से तलब तलब कर रो रही थी अब मेरी कोई कीमत नहीं लगाने वाला था इसलिए अब वो मुझे किसी के आगे नहीं फेक सकत था क्योंकि कुछ जखम मेरे चेहरे पर थे तो कुछ मेरे शरीर पर भी थे और जले हुए निशान भी मेरे शरीर पर थे इसलिए उसने मुझे डिवार्स देने की बात कही कहने लगा कि मैं तुम्हें आजाद करता हूँ मैं तुम्हें कुछ पैसे दे दूंगा तुम में अपनी इज़त बचानी थी और मैं उसकी बाते सुनकर दंग रह गई थी मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि अपना मकसद पूरा करने के बाद वो मेरे साथ ये सब कुछ करेगा मैं बहुत जादा गुस्से में आ गई थी और उससे जगला करने लगी और मैंने उसे मारना प उठाया मुझे पता भी नहीं था कि रिवॉल्वर कैसे चलती है या उसमें गोलिया है भी या नहीं मैंने तो बस घुस्से में रिवॉल्वर ताना था तो वो मुझे देखकर हसा और कहने लगा तुम जैसी कमजोर औरत मर्त का दिल तो बहला सकती है मगर रिवॉल्वर नह गई थी घर के नौकर ने गोली की आवाज सुनी थी और रिवॉल्वर पर भी मेरी उंगलियों की निशान थे मुझे बहुत आराम से गिराफतार कर लिया गया अगर मैं चाहती तो अपने जुर्म पर इंकार कर सकती थी इसके इसको लंबच चला सकती थी लेकिन मेरे पास जी नहीं थे भावी तो वैसे भी मुझे कैरेक्टरलेस कहती थी और एक कॉलिटिकल नीता का कतल करने के बाद तो इमेडिया मुझे जीने नहीं देता इसलिए मैंने जेल जाना ही ठीक समझा और अपना जुर्म चुपचाप कुबूल कर लिया लेकिन जब जेल में आने के बचें उन दोनो आत्मियों मेंसे किसी एक के हैं जिل्होंने मुझे आकरी समय में बरबात किये था वो दोनों भी कोई छोटे मोटे नेता ही थे इसलिए मैं उनसे कुछ नहीं कह सकी मेरे बच्चें पैदा हुए तो उन्हें मुझ से दूर कर दिया गया आज इस बात को 10 वारिस समझता है ये कहकर नीतु गुपता फूट फूट का रोने लगी उस ओरत पर जल्म के पहार तूटे थे और सजा भी उसे ही सुनाई गई थी मैंने नीतु से कहा कि तुमने अदालत में इस सब कुछ क्यों नहीं बताया वो धीमे से मुस्कुराई और कहने लगी मैंने आपको बताया ना कि जब जब मैं सच बोला तब तब मैंने सजा पाई जब जब मैंने अपने भाईया के सामने भावी की सच्चाए रखी तब तब मेरे भाईया ने मुझ पर पहले से ज्यादा अतियचार किये इसलिए मैं अपने लिए मुसीबत पैदा नहीं करना चाहती थी मुझे सजा होती या नहीं होती लेकिन ये दुनिया मेरे लिए नरक जरूर बन जाती एक ऐसी औरत जो कई मर्दों के साथ समय गुजार चुकी हो ये दुनिया उसे जीने कहां देती है इसलिए मैंने सच्चाई अपने दिल में ही दबा ली मुझे नीतु पर बहुत जाद चुरू किये तो मुझे पता चला कि नीतु के दोनों बच्चे किसी एक मर्द के नहीं बलकि उन दोनों के ही है एक ही रात में उन दोनों ने उसकी इज़त के साथ खिलवार किया था उन दोनों से ही वो प्रेगनेंट हुई थी दोनों बच्चे एक एक अलग मर्द के थे औ नीतु गुपता की सच्चाई का एक बड़ा सबूत भी था केस रियोपन हुआ तो मैंने हर सबूत खुद अदालत में पेश किया था और नीतु से कहा कि अब वो सब के सामने सच बोले मैंने उसे यकीन दिलाया था कि हमेशा सच बोलने पर सजा नहीं होती बलकि कभी कभी सच बोलना हमें किसी बड़ी मुसीबत से निकाल देता है लगबग 6 महीने नीतु का केस चला था मेडिया पर धोम मच गई थी मैंने पूरी तरह से सपोर्ट किया था और फिर वो दिन भी आ गया था जब नीतु को ये कहकर बाइज़द बरी कर दिया गया था कि उसने अपने प विज़द के साथ खिलवार किया था लेकिन कब तक ये जमाना इस तरह और तो पर अत्यचार करते रहेगा कब तक नीतु जैसी ओरते जुल्म की चक्की में पिस्ती रहेंगी और कब तक ये सियासत वाले लोग अपनी हवस पूरी करने के लिए मासूम औरतों का शिकार करते रहेंगे कोई क्यों इन ताकतवार लोगों को सजा नहीं देता कोई क्यों इनके खिलाफ आवाज नहीं उठाता हमारा कानून इतना कमजूर क्यों है ऐसे लोगों को सजा देते हुए क्यों डरता है ये सवाल मैं आप लोगों से पूछती हूं कि क्या हमेशा सच बोलने वालो उठाइए ताकि उन और तो को इनसाफ मिल सके जो इस समाज की सताई हुई हैं दोस्त उम्मीद करती हूँ आपको हमादी कहानी पसंद आई होगी कहानी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ नोटिफिकेशन बैल को जरूर दबाएं ताकि अगली अपडेट सबसे पहले आपको मिले